नमस्कार, Thebihartop के मौसम रिपोर्ट में आपका स्वागत है। बिहार में मॉनसून के चलते पिछले 24 घंटों में कई हिस्सों में बारिश हुई। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के लिए कैमूर, रोहतास, बक्सर, किशनगंज, अररिया और पूर्णिया जिले में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है और अन्य जिलों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। आपको बता दें कि बारिश के कारण गर्मी और उमस से भी राहत मिली है। और आपको यह भी बताते चले कि बिहार में मॉनसून की सक्रियता से राज्य के अधिकतर हिस्सों में रुक रुक कर बारिश का सिलसिला जारी है। मौसम विभाग से प्राप्त जानकारी के अनुसार पिछले 24 घंटों के दौरान मधेपुरा के पुरैनी में सबसे अधिक 109.6 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। वहीं गया के शेरघाटी में 90.2 और डोभी में 80 मिलीमीटर बारिश हुई है। आपको बताते चले कि मौसम विज्ञान केंद्र पटना से मिली जानकारी के अनुसार अगले 24 घंटों के दौरान कैमूर, रोहतास, बक्सर, किशनगंज, अररिया और पूर्णिया जिले में कुछ स्थानों पर बहुत भारी बारिश हो सकती है। इसे लेकर ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। वहीं भोजपुर और अरवल, औरंगाबाद, सुपौल, सहरसा, मधेपुरा और कटिहार जिले में एक दो स्थानों पर भारी बारिश की आशंका को देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान तेज हवा चलने के साथ साथ मेघ गर्जन और वज्रपात की भी चेतावनी जारी की गई है। पाँच से छः अगस्त को पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर, वैशाली, दरभंगा, समस्तीपुर, मधुबनी, सहरसा, अररिया, किशनगंज, पूर्णिया और कटिहार में भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। आपको बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार पश्चिम बंगाल के गंगा क्षेत्र और उससे सटे झारखंड के ऊपर कम दबाव का केंद्र बना हुआ है, जिसमें बिहार में मॉनसून की सक्रियता और बढ़ गई है। अगले सप्ताह तक बिहार में बारिश के प्रबल आसार भी जताए गए हैं। आईएमडी के अनुसार बिहार की नदियों के भी जल स्तर बढ़ने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार लो प्रेशर के इफेक्ट से इतनी तेज हवा चल रही है कि उन्होंने बताया कि मुजफ्फरपुर में भी अगले 24 घंटे से 48 घंटे तक अच्छी बारिश की संभावना है, जबकि पटना में अगले तीन दिनों तक बारिश होने की संभावना है।
आपको बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार अगस्त में जुलाई से अधिक बारिश होने की गुंजाइश है। राज्य के विभिन्न हिस्सों में हो रही बारिश से धूप और उमस वाली गर्मी से लोगों को राहत मिली है। दो दिनों के दौरान विभिन्न जिलों में हुई बारिश से राज्य के अधिकांश जिलों के अधिकतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। वहीं मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि अभी सप्ताह भर में प्रदेश में जबरदस्त बारिश हो सकती है। इससे लोगों को जहां गर्मी से राहत मिलेगी, वहीं बारिश का सिलसिला जारी रहने से धान रोपनी के काम में भी तेजी आने की संभावना है, जिससे किसानों के चेहरे भी खिले नजर आ रहे हैं। फिलहाल के लिए इस मौसम रिपोर्ट में इतना ही। देखते रहिए Thebihartop.